ओम शांति। आज 13 जुलाई 2022 है। प्यारे बाबा ने हम बच्चों को कहा कि हमें पुरुषार्थ को ठीक रीति करना है। कई बार बच्चे कहते हैं ड्रामा में होगा तो कर लेंगे, ये पुरुषार्थहीन की निशानी है। हर एक को साक्षी होकर देखते हुए अपने पुरुषार्थ को हमें तीव्र बनाना है। आज प्यारे बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया है, स्मृति स्वरूप के वरदान द्वारा सदा शक्तिशाली स्थिति का अनुभव करने वाले सहज पुरुषार्थी भव। हमारा पुरुषार्थ सहज हो जाता है जब हम अपने स्मृति पर कार्य करना प्रारंभ कर देते हैं, क्योंकि जैसी स्मृति होती है वैसे विचार होते हैं, वैसी वृत्ति, वैसा वायुमंडल, वैसी ही हमारी कृति भी बन जाती है और फिर वैसी ही हम स्वयं के लिए सृष्टि बना लेते हैं। तो अगर हमारी वृत्ति, अगर हमारी स्मृति पावरफुल है, स्ट्रांग है, तो कोई भी बाह्य परिस्थिति हमें धोखा नहीं दे सकती, हम उससे हार नहीं खा सकते। आप देखेंगे कई बार बाहर कोई भी परिस्थिति नहीं होती, सब कुछ ठीक होता है, लेकिन व्यक्ति बैठे-बैठे पुरानी बातों को सोचने लगता है और पुराने संकल्पों को, पुरानी बातों को याद करते करते बिल्कुल हताश हो जाता है, निराश हो जाता है, अपने उमंग उत्साह को खो बैठता है। ये भी एक विघ्न है। तो बाबा ने हम बच्चों को बतलाया, जहां हम स्मृति स्वरूप होकर बैठते हैं तो चाहे अलबेलापन हो, चाहे व्यर्थ हो, कैसी भी परिस्थिति हो, बाह्य दुनिया से आने वाली, लोगों के द्वारा आने वाली या मुझ स्वयं आत्मा के भीतर छिपे हुए संस्कारों से आने वाली, वो सभी बातों पर हम विजय प्राप्त कर सकते हैं। हमें किस चीज़ की स्मृति रखनी है? स्वयं की स्मृति कि मैं हूँ कौन, किस पाठ को बजा रही हूँ। बाबा की स्मृति, मेरा साथी कौन है, सर्वशक्तिवान की मैं संतान हूँ। इस जीवन यात्रा में सदा बाबा मेरे साथ है। समय की स्मृति, ये समय कौन सा चल रहा है? कल्याणकारी संगम युग का समय है, जिसमें मुझे हर एक कदम में पदम जमा करने की सिद्धि हासिल है।
साथ साथ ड्रामा की स्मृति कि ये ड्रामा किस प्रकार फिर रहा है, आने वाला सतयुग, उसमें मेरा क्या पार्ट होगा। इस प्रकार जब हम स्मृति स्वरूप बनते हैं तो हम व्यर्थ को समाप्त कर देते हैं। स्वयं शक्तिशाली, उमंग, उत्साह, खुश महसूस करते हैं, जिससे हम किसी भी परिस्थिति को पार कर सकते हैं। ओम शांति।